आज हमारा टॉपिक है यीस्ट। यीस्ट जो है ये टॉपिक लिया गया है B Category या assistant pharmacy से हमने इस टॉपिक को लिया है और ये फंगस का अगला टॉपिक है जिसे हम यीस्ट कहते हैं। यीस्ट चूँकि फंगस है तो देखते हैं कि यीस्ट के क्या करेक्टर है। सबसे पहले देखें कि yeast is a unicellular fungus, मतलब एक ही सेल के ऊपर ये मुश्तमिल होती है फंगस और इसके सेंटर में एक ही न्यूक्लियस होता है, that is has a single nucleus. Generally yeast cells are larger than bacteria. Bacteria के मुकाबले में यीस्ट सेल जो होता है, इस सेल का साइज जो है ये बड़ा होता है। अब ये बड़ा क्यों होता है ये आगे जाके हम थोड़ा सा देखेंगे। Very considerable size are commonly spherical to egg shaped. इसकी शेप जो है अगर देखें ये सेल्स की, या तो ये एगनुमा होंगे मतलब बैजवी, या फिर टोटली गोल होंगे और इनके अंदर फ्लैजेला नहीं होंगे, but do possess most of other eukaryotic organelles. लेकिन इनके जो ऑर्गेनेलिज हैं ये सारे के सारे वही होंगे जो कि यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर मौजूद होते हैं इनके अंदर। तो चूँकि प्रोकैरियोटिक सेल जो है उनके जो अंदर जो ऑर्गेनेलिज हैं, मतलब जो उनके माइटोकॉन्ड्रिया है, राइबोसोम है और वैक्यूल्स है, न्यूक्लियस है, इनका साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा लेस एडवांस है, लेकिन यूकैरियोटिक सेल्स का ज़्यादा एडवांस है। इंसानों के अंदर, पौधों के अंदर भी यूकैरियोटिक ऑर्गेनेलिज मौजूद हैं। तो इसके सेल के देख लेते हैं, यूकैरियोटिक जो सेल है जिसका इसके ऑर्गेनेलिज थोड़ा सा देख लेते हैं। देखें इसमें ब्लू कलर का जो न्यूक्लियस है ये ऑर्गेनेलिज ब्रेन का काम करता है और सेल वॉल इसको प्रोटेक्ट करती है और ड्रॉट सीजन से बचाती है। इसी तरह इसके अंदर वैक्यूल है, वैक्यूल का काम इसको खुराक प्रोवाइड करना, फूड प्रोवाइड करना, मतलब ये स्टोमक का काम कर रहा होता है। माइटोकॉन्ड्रिया इसके अंदर दिखाए गए हैं। माइटोकॉन्ड्रिया ये जो है इस ये इसको सांस लेने में, एनर्जी पैदा करने में, एटीपी बनाने में हेल्प आउट कर रहे होते हैं। इसी तरह मेम्ब्रेन ऑर्गेनेली जो है इसका, ये स्किन का काम करता है। आगे मज़ीद इसके साइज़ के बारे में बात करेंगे। Yeast size can vary greatly depending on the species, typically measuring 3 to 4 micrometer in diameter, although some yeast can reach over 14 micrometer. Yeast का साइज मुख्तलिफ होता है और ये डिपेंड करता है कि यीस्ट का जो स्पीशीज़ है उस पर डिपेंड करता है। एवरेज इनका जो साइज़ है वो 3 से 4 माइक्रो मिलीमीटर है।
डायामीटर, लेकिन कुछ यीस्ट साइज़ में काफ़ी बड़ी हैं और उनका साइज़ 14 माइक्रोमीटर तक हो सकता है। कि although 1500 species of yeast has been described, कि 1500 से ज़्यादा स्पीशीज़ हैं जिनकी थॉरली स्टडी की गई है और उनके स्ट्रक्चर को थॉरली उसको स्टडी कर लिया गया है। ऑफ the yeast, yeast के फ़ायदे क्या हैं? Number one, fermentation. Fermentation word है फ्रेगमेंटेशन से, मतलब बड़े मालिक्यूल का टूट कर छोटे मालिक्यूल पे तब्दील करना। कि they respire by anaerobic respiration. जो आ, जी यीस्ट है ये ऑक्सीजन के बगैर भी सांस ले लेती है किसी मालिक्यूल को तोड़कर। जैसे कि यहाँ पे they ferment ferment the carbohydrate into ethanol and carbon dioxide. ये क्या करती हैं कि ये कार्बोहाइड्रेट्स के मालिक्यूल को तोड़ने के बाद इससे एथेनॉल बनाती हैं, मतलब अल्कोहल, और इससे कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती है। This process जो है is very important in wine, beer and bread making. अच्छा दोस्तों, ये प्रोसेस बहुत ही अहमियत रखता है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो टुन प्रोग्राम करते हैं, जैसे कि वाइन जो है ये अंगूरों से शराब बनाई जाती है और बीयर जो है ये फर्मेंटेशन करके, मतलब यीस्ट की फर्मेंटेशन करके ये मुख्तलिफ फ्रूट से बनाई जाती है। इसी तरह आ, इसकी इम्पोर्टेंस बेकरी में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आपको बेकरी के अंदर बहुत सारी जो ब्रेड है वो सारी की सारी फर्मेंटेशन के साथ पैदा की जा रही होती है। लेकिन ज़्यादा इम्पोर्टेंट जिससे फर्मेंटेशन और बेकिंग में इस्तेमाल है, जिसको सेफ़ समझा जाता है, आ, आ, मतलब यीस्ट, वो मार्केट में जो इस्तेमाल हो रही है वो है सेक्चोरोमाइसिस। सेक्चोरोमाइसिस जो है इसका बहुत इस्तेमाल होता है बेकरी के अंदर, क्योंकि इस तो सेफ़ है और दूसरा इसकी फर्मेंटेशन जो है इससे पॉइजनस कंपाउंड नहीं पैदा होते। तो बेकरी के अंदर जो भी फोम नुमा जैसे बन, डबल रोटी आ, या फिर आ, शीरमाल या फिर आपका वो आ, केक, ये सारे के सारे फर्मेंटेशन के थ्रू इनको फोम की तरह इनको बनाया जाता है, जिससे इनका साइज़ बड़ा लगता है और इनके अंदर जायका भी पैदा हो जाता है। सेक्चरोमाइसिस जो है ये इसकी फर्मेंटेशन जो है अल्कोहल इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा है।
जितने भी ज़्यादा बिगेस्ट इंडस्ट्री है उसको उसमें सेक्चोरोमाइसिस का खमीर मतलब यीस्ट इस्तेमाल करती हैं अल्कोहल बनाने के लिए। दुनिया में जितने भी आपको बेवरेजेस नज़र आ रहे हैं, जितने भी मशरूब नज़र आते हैं शराब के अंदर, उसमें बड़ा रोल है सेक्चोरोमाइसिस का। हमारे यहाँ पर लोग अक्सर देसी तरीके से यीस्ट से शराब निकालते हैं, लेकिन बाज़ का क्या होता है कि वहाँ पर कुछ ख़तरनाक फंगस भी आते हैं कि यीस्ट का इस्तेमाल रिसर्च के अंदर बहुत ज़्यादा होता है। It is also extremely important as a model organism in modern cell biology research. जितनी भी मॉडर्न सेल बायोलॉजी है इसके अंदर इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है। इसकी एक वजह यह है कि इसका जो सेल्स है वो यूकैरियोटिक सेल है और दूसरा ये यूनिसेलुलर है, मतलब एक सेल पे होती है, इसको बाकी टिश्यू से अलहदा नहीं करना पड़ता। नंबर टू, यूकैरियोटिक सेल होने की वजह से इसके जो ऑर्गेनलीज का साइज है वो प्रोकैरियोटिक सेल्स के मुकाबले में बड़ा है। नंबर थ्री, इसकी जो स्टेनिंग करना आसान है, इसकी स्लाइड्स बनाना आसान है और जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर इसका इस्तेमाल बहुत ही इजी है। नए जेनेटिक मेकअप बनाने में एंड और मेडिकेशन बनाने में इसके इस्तेमाल पर ज़्यादा से ज़्यादा गौर किया जा रहा है। दोस्तों, अब बात करते हैं कैंडिडा एल्बिकन्स। कैंडिडा एल्बिकन्स क्या होती है? कैंडिडा एल्बिकन बेसिकली आपके साथ ही रहती है, ये बिल्कुल आपके मुंह में होती है और मुंह की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, मतलब जो थूक पैदा करने वाली मेम्ब्रेन है, वहाँ पर ये रहती है और इसको अपॉर्चुनिस्ट पैथोजन कहा जाता है। मतलब ये हर लम्हा आपके मुंह में रहती है, लेकिन ये मौका वारदात को देखते हुए जब इसको पता चलता है कि इसका होस्ट किसी वजह से बीमार हो गया है और इसका दफाई निज़ाम पहले से कमज़ोर है, तो ये उसके ऊपर अटैक कर देती है और इंसान के अंदर इन्फेक्शन का काज बनती है। Candida is commonly found as a commensal yeast in mucous membrane human and other warm-blooded animals. क्या है कि ये जो कैंडिडा है ये कमेंसल, मतलब कमेंसल का वही मतलब है कि आपके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपसे फ़ायदा लेता है लेकिन आपको कोई फ़ायदा नहीं दे रहा होता है। इस किस्म की जो एसोसिएशन है इसको हम कमेंसल कहते हैं। और ये जो कैंडिडा एल्बिकन्स है ये इंसानों के अलावा जितने भी वार्म ब्लडेड एनिमल्स हैं उनके अंदर ज़रूर रहती है। अब बात करते हैं जी बायोफ्यूल इंडस्ट्री।
ये बात भी क्लियर है कि इसको बायोफ्यूल बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि जो डिब्रिस होते हैं प्लांट्स के, जो टुकड़े निकलते हैं, या पत्ते या फिर उनकी शाखें, ब्रांचेस या गार्बेज या कूड़ा घरों से जो निकल रहा है, उसके ऊपर यीस्ट को लगाया जाता है, मतलब उसके ऊपर फंगस का छिड़काव किया जाता है प्लांट के अंदर। फिर ये क्या करती है जी कि उसमें से ये बड़े-बड़े मालिक्यूलों को, जो कार्बोहाइड्रेट्स के हैं या अदर्स मालिक्यूल, उनको तोड़ती है। तोड़ने की वजह से वहाँ से इथेनॉल पैदा होती है, मतलब अल्कोहल, शराब, और साथ कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती होती है। इथेनॉल जो है ये वोलाटाइल मालिक्यूल इसका होता है कि मतलब जिस तरह पेट्रोल है हवा के अंदर उड़ जाता है, स्प्रिट भी हवा में उड़ जाता है, और इसी तरह ये इथेनॉल अल्कोहल भी हवा में उड़ जाती है। इस तरह के मालिक्यूल को फ्यूल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। तो ये डायरेक्टली, इनडायरेक्टली या डायरेक्टली एक तो आ, मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए इस्तेमाल होती है, इससे मीथेन गैस भी ली जा, जाती है, जिससे भी इलेक्ट्रिसिटी और गैस भी ली जाती है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ इंडस्ट्री में जो इससे एथेनॉल प्रोड्यूस होती है, इस एथेनॉल को इंडस्ट्री को चलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आगे बात करते हैं नंबर फाइव। नंबर फाइव है जी spoilage of the wine. Spoilage of the wine की जो शराब है, अंगूरों की शराब है या फिर ग्लूकोज की शराब है, वो, वो उसकी आ, उसको ख़राब करने का ये बाइस बनती है। The growth of some uh, Zygosaccharomyces and Brettanomyces in wine can result in wine fault and subsequent the spoilage. क्या है कि कुछ फंगस जो कि अननेसेसरी फंगस उसके स्पोर किसी न किसी तरह उड़कर, जैसे जैगोसेक्चोरोमाइसिस एंड ब्रिटनोमाइसिस, ये उड़कर जहाँ पे सेक्चोरोमाइसिस का हमने छिड़काव किया तो वहाँ पे पहुँच जाते हैं, और पहुँचने के बाद जो वहाँ पे वाइन होती है या तो वो उसको बनने से उसको गलत बना देती हैं, उसके पॉइजन बना देती हैं, या जो मौजूद वाइन होती है उसको मज़ीद उसका ब्रेक ब्रेकअप करके उस वाइन को ख़राब कर देते हैं, उस शराब को ख़राब कर देते हैं। तो ये इसका बड़ा प्रॉब्लम है। अक्सर आपने देखा होगा कि पाकिस्तान में या इंडिया में या अदर देसी कंट्री में जो देसी शराब बनाई जाती है उसके अंदर यही फंगस जिसे जैगोसेक्चोरोमाइसिस या ब्रेटनोमाइसिस कहते हैं, ये आ जाती है। और अगले दिन शादी पर या फिर ईद पर ये लोग जब इस शराब से टुन होते हैं तो टुन होने के नतीजे में ये अगले ही दिन फौतगी का ऐलान कर देते हैं, क्योंकि इससे शराब जो है, इस जो फंगस है जैसे जैगो सेक्चोरोमाइसिस एंड ब्रिटनोमाइसिस, ये फंगस को जहरीला भी बना देते हैं।
आगे बात करते हैं spoilage of the food. Spoilage of the food, yeast are able to grow in food with low pH and lower and even in the presence of common preservative sugars, organic acid and other easily metabolized carbon sources. Yeast जो है जहाँ पर आप लो पीएच करते हैं और ये लो पीएच पर भी उग जाती है, मतलब एसिडिक इन्वायरमेंट में ये ग्रो करती है। अगर पीएच फाइव के करीब वो ज्वार हो तो ये इसका ग्रो करना बहुत ही आसान होता है। Even presence of common preservative sugars, अक्सर आप प्रिजर्वेटिव के तौर पर खुराक को महफूज करने के लिए कि बैक्टीरिया इसके अंदर ना जाएं, आप उसके अंदर चीनी का मिक्स कर देते हैं ताकि ये चीनी तो बाद में इसको मीठे के तौर पर खाई भी जा सकती है। लेकिन क्या होता है कि वहाँ पर जब यीस्ट पहुँचती है तो यीस्ट के लिए कार्बोहाइड्रेट जो है वो उसकी फर्मेंटेशन कर देती है। जब वो उसकी फर्मेंटेशन करती है तो उसके मालिक्यूल के टूटने से वहाँ पर जो फूड होता है जिसको सेव किया होता है, बैक्टीरिया से बचाया होता है, उसको आकर फंगस ख़राब कर देती है। In this way they spoil the food. अब है क्या, methylene blue is use to test for presence of the live yeast cells. Methylene blues को इसकी मतलब ऑब्जर्वेशन के लिए यीस्ट की इस्तेमाल किया जा सकता है। देख, मतलब देखने के लिए माइक्रोस्कोप के अंदर मेथिलीन ब्लू इसको कलर दे देती है। ये आ, कुछ यीस्ट के आ, मतलब पिक्चर दिखाया गया जो कि स्ट्रॉबेरी के ऊपर लगी हुई है। इसी तरह यीस्ट ने यहाँ पर जो ग्रेप्स है उनको भी ख़राब कर दिया है। तो दोस्तों ये टॉपिक आपको हम यकीन है कि हमारा पसंद आएगा और आपका बहुत बहुत शुक्रिया।